दोस्तो आज हम बात करेंगे दुनिया के दो सबसे बड़े हलिकॉप्टर्स की जो भारत के पास भी मोझूद है जिसमें से ये खलीकॉप्टर अमेरिकन है वही दूसरा रसेन है ये है चिनूक हलिकॉप्टर जिसे भारत में अमेरिका से 15 की संक्या में खरीदा है जो किसी भी मोसम में आराम से उडान भरने में सक्सम है ये दो रोटर वाला हेलिकाप्टर है और इस तरह के टेंडम रोटर डिजाइन वाली हेलिकाप्टर अभी के समय स्रिप अमेरिका ही बना रहा है चिनुक हेलिकॉप्टर भारत का दूसरा सबसे बड़ा ट्रांसपोर्ट हेलिकॉप्टर है और पहले नंबर पर है MI26 हेलिकॉप्टर जो भारत का ही नहीं बल्कि दुनिया का सबसे बड़ा हेवी लिप्टर है और भारतिय वायु सेना के पास 4 MI26 हेलिकॉप्टर मौजुद है चिनुक हेलिकॉप्टर EMI26 से ज़्यादा फ्यूल एपिसेंट और कम आपरेटिंग कॉस्ट के साथ आने वाला ट्रांस्पोर्ट हेलिकॉप्टर है ये हेलिकॉप्टर अपनी एक फिर में अल्ट्रालाइट हो विज़र EMI777 को बढ़ी आसानी से ले जा सकता है और ये एक बार में 55 soldiers को ले जाने में सक्सम है और बात करें चिनुक के cargo carrying capacity के तो ये हेलिकॉप्टर एक बार में 10,800 kg का वजन ले जाने में सक्सम है चिनुक की maximum speed 315 km परती घंटे की है जो अपाचे और Black Hawk जाईसे हेलिकॉप्टर से ज़्यादा है इसकी combat range है 370 km परती घंटे की और ये 20,000 feet की उचाई पर उप्रेट कर सकता है ये है दुनिया का सबसे बड़ा हेलिकॉप्टर एमाई-26 जो सोवित रशिया द्वारा बनाये गया अब तक का सबसे बड़ा और पाउरफूल हेलिकॉप्टर है जिसे civilians और military दोनों के लिए यूच किया जाता है इस हेलिकॉप्टर को अभी के समय 15 देशो द्वारा इस्तमल किया जाता है जिसमें भारत भी शामिल है भारत ने रशिया से 4 येमाई-26 को लिया था जिसमें से 3 हेलिकॉप्टर भारत के पास मौजुद है येमाई-26 की फर्स फ्लाइट 1977 में हुई और 1983 में इसी इंडक्ट कर लिया गया और तब से लेकर अब तक येमाई-26 दुनिया का सबसे बड़ा operational ट्रांस्पोर्ट हेलिकॉप्टर है जिसकी lifting capacity कई ट्रांस्पोर्ट एरक्राप से भी ज्यादा है इसकी cargo carrying capacity 20,000 kg की है जो चिनु के comparison में लगबग दुगना भार उटा सकता है इसकी maximum speed है 295 km प्रति घंटे की और इसकी screw speed 255 km प्रति घंटे की है वही ये cargo के साथ 500 km की range देता है और 4,600 मीटर की इसकी service ceiling है जो भारत के requirement के हिसाब से काफी कम है इसलिए भारत ने अमेरिका से 15 चिनी खेली कोप्टर को खरीदा है जिसकी service ceiling 6,100 मीटर की है जो भारत के requirement के हिसाब से fit bet थी है